तो इस वीडियो में बात करेंगे एच एल लिमिटेड के बारे में। देखिए बार बार क्या होता है कि एच एल के बारे में जो है ज़्यादा क्वेश्चन आता है मेरे को, कॉल भी आता है, मैसेज आता है और कमेंट भी आता है एच एल के बारे में करना क्या है सर। एक्चुअली क्या है कि बहुत जन क्या है पाँच हज़ार के ऊपर का लेवल का बाइंग है तो उन लोग को अभी ज़्यादा लॉस हो रहा है। तो अभी देखिए करना क्या है स्टॉक में। देखिए आज का डेट में देख सकते हैं यहाँ पे स्टॉक में करीब करीब दो परसेंट की तेज़ी, बीच में जो है आपका तीन चार परसेंट तक का तेज़ी हुआ था, लेकिन स्टॉक वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। वो अभी हम लोग आगे टेक्निकल में बात करेंगे कि आप मतलब रेजिस्टेंस कहाँ बन रहा है, क्यों जो है शेयर जो है पैंतालीस सौ को ऊपर क्रॉस मतलब क्रॉस नहीं कर पा रहा है और टारगेट क्या निकल के आएंगे, वो अभी हम लोग आगे जो है टेक्निकल बात करेंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं स्टॉक का। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे स्टॉक जो है पाँच दिन में करीब करीब छः परसेंट का तेज़ी दिया हुआ है इन्वेस्टर लोग को बना कर रिटर्न। और एक महीने में बात करें तो देखिए अभी भी क्या है कि एक महीना में स्टॉक जो है आपको माइनस चार परसेंट का रिटर्न बना के दिया हुआ नेगेटिव में। और छः महीना में देखिएगा तो अभी भी जो स्टॉक करीब करीब पच्चीस छब्बीस परसेंट रिटर्न बना के दिया है। लेकिन देखिए लॉस किसको हो रहा है, जो लोग यहाँ पे बाई किए हैं करीब करीब जो है आपका पाँच हज़ार लेवल का प्लस जो लोग बाई किए हैं तो उन लोग को देखिए अभी थोड़ा सा लॉस हो रहा है। तो मेरा देखिए कहना ये है, देखिए आप तो पहला चीज़ है कि स्टॉक का जो हमेशा जो लोग बाई करते हैं तो आप जो जो नीचे सपोर्ट के पास बाई करिए, तब जाके आपको प्रॉफिट होगा, ऊपर में सेल करना है। <clears throat> अब आपको ऊपर में जाके स्टॉक का इतना लेवल हाई लेवल में बाई करेगा तो थोड़ा सा तो अभी क्या है कि आपको या तो होल्ड करिए, क्योंकि देखिए स्टॉक fundamental अच्छा है और मोनोपोली वाला शेयर है, तो आप स्टॉक को जो है लॉन्ग टर्म होल्ड करिए। थोड़ा सा स्टॉक जो है आपको कम से कम प्रॉफिट में तो बेचना है। ये सब शेयर को जो है आपको लॉस में तो बिल्कुल होल्डिंग कभी भी लॉस में नहीं बेचा जाता, वो भी इतना अच्छा fundamental वाला शेयर हो। और सबसे बड़ा चीज़ है कि मोनोपोली, देखिए बिजनेस के पास जब तक मोनोपोली है तो आप कहाँ जाइएगा, एरोस्पेस वगैरह जो भी है वो सब चीज़ जो है आपका एच एल को मिलता है ऑर्डर सब, उसके अलावा कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं है। तो जहाँ पे कॉम्पिटिटर नहीं है तो ऐसे शेयर को आप क्यों लॉस में बेचना है, आज नहीं तो कल ये प्रॉफिट आपको दे ही देगा शेयर। तो देखिए अभी जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे छः महीने में अभी भी क्या है पच्चीस छब्बीस परसेंट का रिटर्न बना हुआ है इन्वेस्टर का, लेकिन जो लोग बाई किए हैं अभी वो लोग का थोड़ा सा ऊपर में है। जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे फिफ्टी टू एक बात करें हाई का, देखिए देखिए छप्पन सौ का शेयर। अब जो लोग देखिए यहाँ पे पचपन सौ छप्पन सौ में बाई किए हैं वो फंसे हुए हैं शेयर में कहीं ना कहीं, अपने वो लोग को लग रहा है कि हम फंसे हुए हैं। देखिए टॉप में बाई किए हैं, जहाँ पे आदमी प्रॉफिट बुकिंग करेगा यहाँ पे आप बाई करेंगे तो थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा। ऐसे शेयर अच्छा है, fundamental बहुत बढ़िया है, आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करिए। लॉन्ग टर्म नहीं तो भी कम से कम स्टॉक में जो है आप दो तीन साल दीजिए, तब स्टॉक क्या है आपको प्रॉफिट आपको कम से कम कुछ नहीं भी तो दस हज़ार का स्टॉक ही आपको दो तीन साल में टारगेट दिखा देगा। स्टॉक में इतना दम है, fundamental में इतना दम है कि आपको दस हज़ार तक का ये टारगेट आने वाले मतलब दो तीन साल में स्टॉक दिखा देगा। तो स्टॉक देखिए अभी कंसोलिडेट किया, ऊपर से गिरा, तो अभी देखिए स्टॉक का पी भी थोड़ा सा करेक्ट हो गया है। जैसे कि देख सकते हैं पी कितना अभी छत्तीस, यही आप अगर दो तीन महीना पहले देखें तो पी इसका जो था पचास का पी था, तो अभी स्टॉक इतना ऊपर से गिरा है और कंसोलिडेट थोड़ा सा किया है, तो उस कंडीशन में क्या है पी एडजस्ट हो गया यहाँ पे छत्तीस का पी थोड़ा सा कहीं ना कहीं हमको रीजनेबल लगता है। और आगे कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट है, और रिजल्ट अगर बढ़िया आए तो जो है आपका शेयर जो है यहाँ से रॉकेट फिर से बन जाएगा।
ऐसे अभी क्या है कि डिफेंस सेक्टर में आज सब में तेज़ी था। मझगांव डॉक इससे पहले एक वीडियो है, उसको भी जाके देख सकते हैं, अपलोड है, इससे जस्ट पहले आज ही के दिन में अपलोड हुआ है। देखिए अब डिफेंस सेक्टर जितना भी शेयर है पीएसयू का सब आज रॉकेट बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये भी देखिए भागेगा, अच्छा शेयर है fundamental वाला, इसको आप होल्ड करिए, खाली बस शांति से होल्ड करके आराम से बैठे रहिए, ये आपको अच्छा खासा टारगेट और प्रॉफिट आने वाले दिनों में दे देगा। तो अभी थोड़ा सा टेक्निकल बात कर लेते हैं। जैसे कि देख सकते हैं स्टॉक का अभी हम लोग जो है टेक्निकल चार्ट में आ गए हैं। अभी देखिए स्टॉक में आगे करना क्या है, आगे देखिए स्टॉक यहाँ पे दो दो बार आके मतलब सपोर्ट ले चुका है यहाँ पे। तो इस रेंज को स्टॉक जो है अपना मतलब अच्छा खासा यहाँ पे बेस माना हुआ है, जो कि आपको राउंड फिगर में बोलिएगा तो 4100 का लेवल है। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है स्टॉक के लिए। इसको नीचे जाएगा तो स्टॉक आपका जो है यहाँ से बेयरिश हो जाएगा। जब तक इसके ऊपर टिका हुआ है तब तक आपका शेयर में कोई टेंशन वाली बात है नहीं। 4100 ये आपका बहुत ही दमदार स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। इससे ऊपर जब तक है तब तक कुछ मतलब स्टॉक में आपको सोचने वाली बात है नहीं। अब देखिए स्टॉक अगर ऊपर भी जा रहा है तो इस केस में यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, फिर ऊपर जाए तो रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो ये एक स्टॉक का रेजिस्टेंस जो है मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन गया है। और नीचे में यहाँ पे इकतालीस सौ में सपोर्ट। जैसे कि पिछले वीडियो में भी हम लोग बात किए हैं स्टॉक का क्या करना है। देखिए अभी क्या है कि सबसे पहला है कि पैंतालीस सौ का टारगेट, जब तक पैंतालीस सौ स्टॉक यहाँ से बुलिश ट्रेंड के साथ मतलब एक वॉल्यूम अच्छा वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट नहीं करता है। जैसे कि आज भी देख सकते हैं स्टॉक का आज हाई कितना मारा है स्टॉक, यहाँ पे देखिए हाई कितना मारा है यहाँ पे, जैसे कि देख सकते हैं हाई मारा पैंतालीस सौ अड़तीस, लेकिन स्टॉक सस्टेन कर पाया नहीं कर पाया। क्लोजिंग कितना में दिया, क्लोजिंग आपका स्टॉक जो है दिया हुई आके चौवालीस सौ बिरासी, मतलब पैंतालीस सौ के ऊपर गया था, पैंतालीस सौ तीस अड़तीस का हाई मारा, लेकिन सस्टेन मतलब ब्रेक मतलब क्लोजिंग कहाँ दिया, स्टॉक क्लोजिंग दिया चौवालीस सौ बिरासी रुपये में। तो मेरा कहना यही है जब तक पैंतालीस सौ के ऊपर स्टॉक जो है आपका टिकता नहीं है हाई वॉल्यूम के साथ और क्लोजिंग नहीं देता है वन डे का कैंडल में, तब तक जो है स्टॉक आपका बुलिश नहीं माना सकता है। क्योंकि देखिए पिछला भी बार ऐसे ही हुआ, एक बार इससे पहले भी गया था यहाँ पे, दो बार गया था, फिर नीचे आ गया, सपोर्ट लिया। अगर इसको नहीं इस बार ब्रेकआउट करके ऊपर नहीं निकल पाता है, अगर पैंतालीस सौ को निकल गया स्टॉक यहाँ पे मतलब यहाँ के ब्रेकआउट करके, तो नेक्स्ट आपका जो है स्टॉक में टारगेट बनेगा सीधा पाँच हज़ार। अगर यहाँ पे पैंतालीस सौ का शेयर जो है आने वाले दिनों में ट्रेडिंग सेशन में अगर ब्रेकआउट कर देता है तो नेक्स्ट आपका जो है रेजिस्टेंस बनेगा फिर पाँच हज़ार में। फिर पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार जाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि वहाँ पे बीच में उतना मतलब गैप है तो थोड़ा सा फील करेगा, ऊपर जाएगा आराम से जाएगा। यहाँ पे पाँच सौ जाने में ज़्यादा स्टॉक को टाइम लगेगा, लेकिन मेन अभी हर्डल आपका बन रहा हुई पैंतालीस सौ। जब तक ब्रेकआउट नहीं करता फ्रेश एंट्री के बारे में हम नहीं अभी सोच रहे हैं, क्योंकि देखिए हम शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, हम अपना मतलब सब चीज़ देख के लेते हैं ट्रेड। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे दो दिन कैंडल बना दिया अच्छा तो हम कूद जाएँ यहाँ पे और पता चला ऊपर गया पैंतालीस सौ से नीचे मतलब ऊपर यहाँ पे चल गया और पैंतालीस सौ से जो है अपना रेजिस्टेंस फेस करके फिर नीचे आ गया स्टॉक सपोर्ट पे, तो कुछ नहीं होगा, मेरे को लॉस हो जाएगा उल्टा दस पंद्रह परसेंट का, और हम अपने एस एल के साथ निकल जाएंगे। तो हमको पता है स्टॉक में करना क्या है, तो इसलिए हम भी बोल रहे हैं जब तक आप यहाँ पे ईएमए के ऊपर कैंडल नहीं देता, सबसे बड़ा चीज़ है, जब तक ईएमए के ऊपर कैंडल नहीं देता और पैंतालीस सौ को ब्रेकआउट नहीं करता तब तक तो मतलब फ्रेश ट्रेड के नहीं हम बोलेंगे। लेकिन हाँ, जो लोग नीचे से है होल्ड किया हुआ है या फिर ऊपर से फंसे हुए हैं तो वो लोग इस केस में क्या है अभी आराम से होल्ड करिए, टेंशन वाली कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया स्टॉक है, fundamental स्ट्रॉन्ग अच्छा है। यहाँ से जैसे ही पैंतालीस सौ का मतलब ब्रेकआउट करेगा उस कंडीशन में आप थोड़ा सा एवरेज भी कर सकते हैं स्टॉक में और फ्रेश बाइंग का भी सोच सकते हैं, क्योंकि देखिए पैंतालीस सौ का क्रॉस करते साथ आपको नेक्स्ट टारगेट जो है स्टॉक पाँच हज़ार दिखा देगा। तो पाँच हज़ार टारगेट के लिए आप पैंतालीस सौ प्लस यहाँ पे फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं और एवरेज भी कर सकते हैं। लेकिन जब तक इसको नहीं ब्रेकआउट करता तब तक तब थोड़ा सा वेट एंड वॉच करिए स्टॉक में, क्योंकि देखिए दो तीन में यहाँ कहीं ना कहीं स्टॉक जो है आपका करीब करीब सात आठ परसेंट का रिटर्न बना के दे दिया है, तो हो सकता है पैंतालीस सौ का मतलब बड़ा रेजिस्टेंस मान के यहाँ से फिर से नीचे आए, तो इसलिए बोले थोड़ा सा वेट एंड वॉच करिए। जैसे ही क्रॉस करेगा आप यहाँ पे फ्रेश बाई भी सोच सकते हैं और जो है अपना एवरेज भी कर सकते हैं। पाँच हज़ार आएगा तो वहाँ पे थोड़ा सा हडल बनेगा, उसको फिर ब्रेकआउट करेगा तो नेक्स्ट फिर आपका स्टॉक जो है यहाँ पे आपका ऊपर चल जाएगा, फिर साढ़े पाँच हज़ार छः हज़ार तक का टारगेट दिखा देगा। लेकिन सबसे पहले अभी हडल जो है साढ़े चार हज़ार उसको क्रॉस करने दीजिए, फिर पाँच हज़ार, उसके बाद फिर नेक्स्ट हम लोग जैसे ही उसको क्रॉस करेगा साढ़े चार हज़ार पाँच हज़ार को हम फिर वीडियो बना के आपको अपडेट कर देंगे, टारगेट भी नेक्स्ट स्टॉक में दे देंगे। तो ये था टोटल वीडियो एच एल के बारे में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.